एलो डियर स्टुडेंट्स एक नई वीडियो के साथ आप सभी का स्वागत है हम एडवांस बैल्डिंग की वीडियो सीरीज में नेक्स्ट वीडियो रिकॉर्ट कर रहें आज के इस वीडियो में जो हम टॉपिक कवर करेंगे उसमें फर्स्ट टॉपिक होगा मैंटेनिंग दी आर्ट इन एसी करंट में जो आर्ट प्रडूज हो रहा है उसे किस तरह से हम मैंटेन करते हैं आईउनाईजेशन पोटेंशियल एनरजी लो पावर फैक्टर इलेक्रोड पॉलेर्टी इन टॉपिक्स को आर्ट के इस सबसे पहरे स्टार्ट करते हैं मैंटेनिंग दी आर्ट इन एसी करंट में आर्ट मैंटेन करने के दो मैंथर है पहला मैंथर है यूज ओफ लो आईजेशन पोटेंशियल एलिमेंट्स इन पोटिंग फ्लक्स सेकेंड वन इस यूज ओफ लो पावर फेक्टर इन दो मैंथर्टी है यहां एसी के अंदर आर्ट मैंटेट कर सकेंगे तो इसमें सबसे पहले हम पढ़ते हैं आईउनाइजेशन पोटेंशियल एनर्जी हूथी क्या है जो हम फर्स्ट मेंथर बात कर रहे थे हूं है क्या ह जब इलेक्टोड और वर्कपीस कॉंटक्ट में आते हैं और उनके बीच में इसमाल गैप होता है तो उस इसमाल गैप की वजए से वहां पर करन्ट फ्लो होता है और वहां से जो इलेक्रोंस एमेट होते हैं उन्हीं इलेक्रोंस जो एमेट हो रहे हैं उन्हीं ही बोला जात तूँ आइज़ेशन पॉटेशिंटी तो आइज़ेशन पॉटेशियल या फिट एनर्जी इस नेजर ओस वेडिटी ऑफ ए मैडल तूं एमिटी एल्क्त्रों अबर्ण एमिट्टी है। तो से बोला जाता है आउणिजेशन पोटेंशियों तो इसे दिनोट है. तो आउणिजेशन एनरजी है ख्या? वाट इस दी मीनिमूम एमाउंट ओफ एनरजी रिक्वायर तो रिमूव दी मोस्त लूजली बाउंड एलेक्रॉन फ्रों एतम और मॉलीकुल। जो सबसे लूज बाउन्ड जो होता है वो एलेक्ट्रों जिस एनरजी पर रिमूव होता है उसे जैसे जो एलेक्ट्रों होते हैं आटम्स जो होते हैं मॉलेकुल्स जो होते हैं वो आपस में बॉंड के दुरूप अट्रेक्ट रहते हैं जुड़े रहते हैं उनमें से जो सबसे वीक बॉंड होगा सबसे आसानी से छुड़ जाएगा उसे अलग करने के लिए जितनी एनर्जी की रिक्वाइल्मेंट होगी उस एनर्जी को बोला जाएगा आउनाइजेशन एनर्जी अगर कोई X पार्टिकल है उसमें एमाउंट आफ एनर्जी हमने कुछ दे दी इस एनर्जी की वजह से यहां पर फ्री इलेक्ट्रोंस हमारा रिमूव हो गया रिलीज हो गया तो इस मिनिमम एमाउंट आफ अलो अलगलगल्गम मेटल के लिए डिफल्ट डिफरेंट मैट्यक के लिए यह गहलाएज अपोटेंशेल होता है यह डिफरेंट होता है लेफरेंट और बिफिरेंट मानैण क क्लिई कई एननी बहुत खोटको होती है तर्सियम पोटेशियम इन सब की बहुत कम होती है अलुमिनियम और आयरन की आयोनाइजेशन एनर्जी बहुत आई होती है कि अधर मैंट लो आयोनाइजेशन पोटेंशियल एलिमेंट लो आयोनाइजेशन पोटेंशियल एलिमेंट कौन कौन से होते हैं अभी हमने जैसे बात की थी जैसे लो आयोनाइजेशन पोटेंशियल एलिमेंट सब्सक्राइज लगाते हैं उस फ्लक्स में इन लो आयोनाइजेशन पोटेंशियल एलिमेंट को हम एड़ कर देते हैं और एड़ करने के बाद उसके बाद ऊस इलक्तो के ऊपर हम उसकी कोटिंग करते हैं और जब हम आड़ प्रडी सब्सक्राइजाए हैं जब हम नगर कर रहे हैं उस कैन पर यह एलिमेंट से हमारे विलीज करते हैं इस पर डिप्रेंट में उनिदे में बीच एंब को यह इस्चार दिफेरिंस बीटिमिन एलेक्टरोन एंड वर्टीज से बीच में एस्चार आप है यहां पर यह डाइग्राम के दिखाया गया है लो आइजेशन पोटेंशेल एलिमेंट्स और देंस्टी ओप चार्ज पार्टिकल्स तो जो इलेक्टोड हुँदा है उसके ओपर यहां कोटिंग की गई है यह हमारा इलेक्टोड और इसके ओपर यह कोटिंग की गई है अब जैसे ही एलेक्टोड और वर्कपीस के बीच में कैथोड और एलेक्टोड और वर्कपीस के बीच में हम गैप मेंटेन करेंगे करन्ट फ्लो उसके अंदर होगा पोटेंशिल डेफ्रेंश वहां पर होगा तो लो डेंस्टी ऑफ चार्ड पार्टिकल्स वहां से फ्लो करना स्टार्ट कर देंगे और वहां पर हमारा प्लाज्मा प्रदीश हो जाएगा और उसके बाद जब हम उसी एलेक्टोड के ऊपर लो आइमाइजेशन पोटेंशिल एलिमेंट की कोटिंग अगर कर देंगे तो जो चार्ड पार्टिकल्स हमारे होगा निकल रहे हैं वो हाई टेंसिटी के साफ मेंटेंगे हाई देंस्टी अब चार्ड पार्टिकल्स वहां से रिदीश द वा पार्टिकल्स हमें अब आ उसमें लो पावर का एक रेशो है अपके रेश्यो और इस डिपाइन एज रेशों और एक्ट्ने पाव ड्रोंड फ्रॉमर्ण्ड पावर सूर्स पावर सोंसे जितनी हमिरें सब्सक्राइब नेंट ऑपेरेंट्ट्रोंड गार जितनी पावर वहां से आ रही है और बैंडिंग लाइन में जितनी हम दे रहें उनके रेशो को बूला जाता है पावर के तो अगर फॉर्मुले के कोडिंग पे के पावर फेक्टर इक्वल टू एक्च्वल पावर ड्रॉन फ्रॉम दिपावर सोर्स डिवाइड़ वाई अपेरेंट पावर अब ड्रॉम दिपावर सोर्स अक्षर अप्टावर कितनी आ रहे है और अब यृदिए और अब यृदिए लिए इनके रेशो हो गया हमारा बावर के लो पावर फेक्टर बात कर रहे हैं कि लो पावर फेक्टर इस इंतेंशनली यूज़ तो इंप्रूव बिए आर्क इस बाइ यूजिंग प्रॉपर लो फावर प्रेक्टर 0.3 फुल ओपन सर्कुट गोल्डेज अक्रोस्टी एलेक्ट्रोड और वर्क हैंप्स इन रिलीज और फ्री एलेक्ट्रों तो मैंटें फ्लो और एलेक्ट्रों है लो पावर प्रेक्टर इन्टैंशनली हम उज्ड कर रहे हैं आर्ट इस्टेमिलिटी को इंप्रूफ करने के लिए लो प्रेक्टर की जो रेंज हमने यहां पर प्रॉपर्ले यूजन करने है वह जीरो प्रेक्ट आप अब इसी के अगर बात करें लोग फेक्टर में अल्टरनेटिव करन्ट एसी पॉलर्टी इस स्विच्ट एक फ्रिक्वेंसी ऑल डेंटेंट हम स्विच्ट कर सकते हैं इस्टेक और रिवर्स पॉलर्टी आर्क है akshating hundred times per second with 50 Hertz frequency power supply प्रेलट इस पावर सोर्सीजेश यूज़ वियर सेल्फेस क्लीनिग इज रिक्वाइट सच अ बेंद आई एंद एमज एसे पावर सोर्स वहां यूज़ कर रहे है यहां पर surface cleaning भी required होती है जैसे aluminium magnets electron emissivity of oxide layer is superior than freshly cleaned matter electropolarity तो टाइप एए direct current state quality DC EN जिसमें electrode को as a cathode use करते हैं और उसे हम negative बनाते हैं state quality deeper penetration के लिए हम use करते हैं second direct current reverse polarity DCEP reverse polarity इसमें electrode को हम anor बनाते हैं ऐसे positive उसे हम use करते हैं तो यह enhance deposition rate of consumer electrode यह हम कम use करते हैं जब कर्यों एक एक पो deposition rate and enhance करना हो एक हम एक हम एक हम एक है electoral quality यहां पर दिखाई गी है DC state polarity, 70% heat to workpiece, 30% heat to electrode, reverse polarity, 30% heat to workpiece, 70% heat to electrode, surface green, AC 50-50%, 50% workpiece or 50% electrode, तो यह हमारा आज का लेक्चर जिसमें हमने पॉलाय टीवी पढ़ी, आर्गमेंटिल करने का प्रोसिजरी था, थैंक यू